जय हिंद दोस्तों, ola electric scooter की परचेज लिंक आनी शुरू हो गई है और जिसने इलेक्ट्रिक स्कूटर को पहले बुक किया था वो अपना पेमेंट भी कर पा रहा है। आइए मैं आपको पेमेंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ। पेमेंट सुबह पाँच बजे से ही होने लगी है। सबसे पहले आपको ola electric डॉट कॉम पर जाकर अपनी मॉडिफाइड reservation section में जाना है। उसके बाद अपने ज़िले का Pincode update करना है, जिसके बाद आपको ola electric scooters के प्राइस दिखाई देने लगेंगे। याद रखिएगा, आपको Pincode वहीं का डालना है जहां डिलीवरी लेना चाहते हैं। अब आपको बता दूं, ola s1 और s1 pro के price with accessories, insurance, road tax सब दिखाई देने लगेगा। इसके बाद आप अपने स्टेट के हिसाब से अपना प्राइस स्कूटर का चेक कर सकते हैं। जिन लोगों ने आर एस चार सौ निन्यानवे रुपये वाली बुकिंग पहले की थी उसको ओला कैब ऐप पे लिंक भी आने लगा है और वो लोग जाकर अपने पेमेंट को प्रोसीड कर सकते हैं। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि आपको पेमेंट करते समय चाहे ola s1 book कर रहे हो या s1 pro, आपको बीस हज़ार रुपये ही देने हैं। पहले s1 pro का प्राइस पच्चीस हज़ार रुपये एडवांस पेमेंट का था। पेमेंट करते समय आपको आधार कार्ड का नाम और एड्रेस पूछेगा, बाद में आपसे इंश्योरेंस का ऑप्शन पूछेगा। अगर आप इंश्योरेंस इनसे नहीं खरीदना चाहते तो आप उसे बाद में भी खरीद सकते हैं, इसके लिए भी ऑप्शन आएगा। इसके बाद आपको पेमेंट करने के मोड्स दिखाई देने लगेंगे, जिसमें डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग शामिल हैं। आपके पास जो भी पेमेंट ऑप्शन हो, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग, आप उससे पेमेंट कर सकते हैं। जिसके बाद पेमेंट कॉन्फर्मेशन होते ही आपको एक ईमेल आएगा जिसमें आपकी ऑर्डर की रिसिप्ट होगी, ये तुरंत आ जाती है। साथ ही आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं, इसमें आपकी टेंटेटिव डिलीवरी डेट भी लिखी होगी, जो पहले फेज़ में 25 अक्टूबर से 25 नवंबर तक के बीच में है। साथ ही आपको एक इन्फॉर्मेशन और भी दे देता हूं कि आपकी बची हुई पेमेंट या ईएमआई कराने की तारीख 18 अक्टूबर से स्टार्ट होगी। इसके बाद आपको ईएमआई या फुल पेमेंट करने का ऑप्शन आने लगेगा। अभी सिर्फ आपको बीस हज़ार रुपये ही देने हैं और कुछ नहीं करना, और आपको डिलीवरी डेट मिल जाएगी। साथ ही जो ईमेल आपको आएगा उसमें लिखा होगा कि वो आपको बहत्तर घंटे के अंदर मेल करके आपकी डिलीवरी डेट का कन्फर्म कर देंगे। साथ ही आपको बता दूं, अगर आपके पास कोई नोटिफिकेशन ऐप के अंदर नहीं आ रहा है तो उसको चेक करते रहें। जैसे ही आपका नंबर आएगा आपके पास पेमेंट लिंक आना शुरू हो जाएगी। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ऐप का पेमेंट बहुत आसानी से हो जाता है और आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ अपने नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड को तैयार रखें, उसकी डिटेल फिल करें और आपका पेमेंट हो जाएगा। और पेमेंट होते ही आपको एक मेल आ जाएगी। यदि इसके बाद भी आपके कोई क्वेश्चन है तो कृपया कमेंट में लिखिए, मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि आप लोगों का सवाल का जवाब दे पाऊँ। तब तक के लिए कृपया हमें सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। और यदि आपकी कोई प्रॉब्लम है तो लिखिएगा ज़रूर।